शिव जी की उपासना का महीना शुरू हो गया है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव जी को यह मास बहुत प्रिय है। कहते हैं, हर वो चीज़ जो शीतलता प्रदान करती है वो भोलेनाथ को बहुत प्यारी होती है। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए उनके भक्त उनकी मन से पूजा करते हैं और उन पर फल, फूल, दूध, दही और बेलपत्र चढ़ाते हैं। इसके अलावा भगवान को पंचामृत भी चढ़ाया जाता है और फिर इसे लोगों से प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। मगर आपको पता है, पंचामृत में मिलाई जाने वाली पांच चीज़ें आपकी किस्मत भी खोल सकती है। पंचामृत का अर्थ है पांच अमृत। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर को मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है। पांचों प्रकार के मिश्रण से बनाने वाले पंचामृत कई रोगों से लाभदायक और मन को शांति प्रदान करने वाले होते हैं। पंचामृत में शामिल की गई चीज़ों का महत्व। दूध को पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। शहद को मिठास के लिए मिलाया जाता है। घी जीत का प्रतीक है। चीनी को खुशी के लिए मिलाया जाता है। समृद्धि और संतान के लिए दही को मिलाया जाता है। एक बड़े कटोरे में सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाकर एक मिश्रण तैयार करें। आपको पंचामृत बनाकर तैयार है। अब आप इसे भोलेनाथ को चढ़ाएं और फिर इसे प्रसाद के रूप में बांटें। पंचामृत के लाभ। पंचामृत का सेवन अत्यधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, बल्कि जिस तरह अमृत का सेवन किया जाता है उसी तरह इसे भी ग्रहण करना चाहिए। यदि पंचामृत में तुलसी की पत्तियां और डाल ली जाए और रोजाना इसका सेवन किया जाए तो मान्यता है कि कोई भी बीमारी आपके आसपास नहीं भटकेगी। साथ ही त्वचा संबंधित रोग भी आपसे दूर हो जाएंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.